Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसी मिठाई की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो मुंह में जाते ही घुल जाएगी और बाज़ार की महंगी मिठाई भी इसके आगे फीकी लगेगी। अगर आपने इसे एक बार बना लिया तो आप इसे बार-बार बनाएंगे और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। घर में पड़ी हुई बस कुछ चीज़ों से आप इसे तैयार कर लेंगे और इसको बनाने के लिए ना तो आपको मावा चाहिए, ना चाशनी बनाने का झंझट है और ना ही आपको इसके लिए मिल्क पाउडर चाहिए। तो चलिए फिर जल्दी से इस बहुत ही टेस्टी मिठाई की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। यहाँ पर हमने तीन कप नारियल का बुरादा लिया है और इसे मैंने इस कप से नाप कर लिया है। ये 250 ml का कप है। अगर आपके पास मेजरिंग कप नहीं है तो आप कोई भी मीडियम साइज़ की कटोरी से नाप कर चीज़ें ले सकते हैं, यानी कि एक कटोरी सेट कर सकते हैं, उससे नाप कर सारी चीज़ें ले लीजिए। इसी कप से नाप कर हम यहाँ पर डेढ़ कप चीनी ले लेंगे। तो एक कप हमने बाउल में डाल दिया है और ये रहा आधा कप, इसे भी हम बाउल में डाल लेंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप चीनी ले ली है। तो चलिए मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर गैस के ऊपर मैंने पैन को रख लिया है और इसके अंदर हम इसी कप से नाप कर ढाई कप दूध डाल देंगे। दोस्तों, मैंने यहाँ पर पहले से उबला हुआ दूध लिया है, तो आप मलाई भी देख सकते हैं, मैंने मलाई भी साथ ही ली है। आप चाहे तो इसके लिए कच्चा दूध भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम दूसरा कप डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें आधा कप और डाल देंगे। तो टोटल हमने यहाँ पर ढाई कप दूध लिया है और गैस के फ्लेम को मीडियम कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम दूध को बॉयल आने देंगे। जैसे ही दूध में एक उबाल आ जाता है फिर मैं आपको दिखाती हूँ। दोस्तों, दूध में एक अच्छा बॉयल आ गया है और अब हम दूध को गाढ़ा होने तक पकाएंगे। लगातार चलाते हुए हमें दूध को रिड्यूस करना है। जब दूध क्वांटिटी में आधा रह जाए हमें इसे इतना पकाना है। गैस का फ्लेम आप मीडियम कर सकते हैं या फिर लो फ्लेम पे भी आप दूध को इस तरह से चलाते हुए पका सकते हैं। आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि दूध जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर दूध को पकते हुए पाँच से दस मिनट हो गए हैं। तो अब हम इसके अंदर चीनी डाल देंगे। तो यहाँ पर हमने डेढ़ कप चीनी ली थी। चीनी डाल दीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों, bina मिल्क पाउडर के भी ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। हम यहाँ पर दूध को गाढ़ा कर रहे हैं, इसी से मिठाई में जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो दूध को हम थोड़ी देर के लिए और इसी तरह से रिड्यूस कर लेंगे, थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो जैसे ही ये क्वांटिटी में हाफ रह जाता है, आधा रह जाता है, बस हमें इसे इतना ही पकाना है। तो आप थोड़ी देर में ही देखेंगे कि दूध जो है वो गाढ़ा होना शुरू हो गया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दूध गाढ़ा हो रहा है। गैस के फ्लेम को यहाँ पर लो कर दीजिए और अब हम इसके अंदर डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा डाल देंगे। नारियल का बुरादा डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और गैस के फ्लेम को यहाँ पर हमें लो कर लेना है। दोस्तों, गैस के फ्लेम को लो करके हम इसे थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। जब ये गाढ़ा हो जाएगा, थोड़ा सा थिक हो जाएगा, बस हमें इसे इतना ही पकाना है।
और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि ये थिक होना शुरू हो गया है, थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है। दोस्तों, गैस का फ्लेम लो ही रखिए, लो फ्लेम पे ही हमें यहाँ पर इसे पकाना है क्योंकि इसको बनने में अब बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अभी तो आपको ये थोड़ा सा पतला दिख रहा होगा, लेकिन हम इसे थोड़ी सी देर के लिए जब पकाएंगे तो ये अपने आप जो है थिक होना शुरू हो जाता है। तो मैं आपको जैसे ये थिक हो जाता है, तैयार हो जाता है, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थिक होना शुरू हो गया है, पहले काफ़ी पतला लग रहा था और अब आप यहाँ पर देखिए कि इसने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे चेक कर लेते हैं कि ये मिठाई बनने के लिए तैयार हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मिश्रण हम इसका इस तरह से लेंगे और एक कटोरी में इस तरह से डाल लेंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। उसके बाद हम इसकी एक बॉल बनाकर देखेंगे, अगर ये अच्छे से बाइंड हो रहा है, इकट्ठा हो रहा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल तैयार है। तो देखिए इसे आप इस तरह से जब बॉल बनाकर देखेंगे ये हाथों से बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब ये बिल्कुल तैयार हो गया है। तो गैस के फ्लेम को बंद कर दीजिए और यहाँ पर ये बिल्कुल तैयार हो गया है। दोस्तों थोड़ा सा इसे चला लीजिए क्योंकि अभी पैन जो है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म है, इसका कलर वगैरह चेंज ना हो जाए। हमें इसे बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है, बस आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो हम इसे दो पोर्शन में डिवाइड कर लेंगे क्योंकि हम दो कलर की मिठाई आज हम बनाने वाले हैं। तो एक पोर्शन को मैं इस तरह से बाउल में निकाल लूँगी और दूसरे को भी हम दूसरे बाउल में निकाल लेंगे। दोस्तों अभी ये आपको थोड़ा सा गीला इस तरह से लग रहा होगा, लेकिन जैसे ये ठंडा हो जाता है अपने आप ठीक हो जाएगा क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है। दोस्तों जितना इसे मैंने पकाया है, अगर आप इसे इतना पकाएंगे तो मिठाई लंबे समय तक सॉफ्ट बनी रहेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिश्रण जो है वो ठंडा हो गया है और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है। तो चलिए अब हम इसकी मिठाई बनाना शुरू करते हैं। तो अब यहाँ पर जो एक पोर्शन है इसके अंदर हम कलर ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें orange liquid food colour add कर रही हूँ। अगर आपके पास पाउडर फूड कलर है तो वो भी डाल सकते हैं, या फिर आप अपनी पसंद का कोई भी कलर इसमें डालकर मिठाई तैयार कर सकते हैं। तो पहले मैंने कुछ ड्रॉप्स डाल दिए हैं, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। दोस्तों इस मिठाई को बनाने के लिए कलर डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। लेकिन मैंने इसमें कलर ऐड किया है क्योंकि मैं दो कलर की मिठाई बना रही हूँ, ताकि मिठाई देखने में बिल्कुल मार्केट जैसी लगे और कोई कह ही ना पाए कि आपने इसे घर में तैयार किया है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर लिया है। तो अब इस मिठाई को एक परफेक्ट शेप देने के लिए मैंने एक इस तरह का ढक्कन लिया है। आपके घर में इस तरह का अगर कोई ढक्कन हो तो आप वो ले सकते हैं, उससे मिठाई की जो शेप है बहुत अच्छी आती है। तो इसको हम थोड़ा सा घी के साथ इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। और इस मिठाई को बनाने के लिए आपको कोई स्पेशल मोल्ड भी नहीं चाहिए, तो आप इस तरह से बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो हमने इसे घी से ग्रीस कर लिया है। अब थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट इसके अंदर डाल देंगे और एक्स्ट्रा कोकोनट पाउडर को आप प्लेट में ही गिरा दीजिए। ऐसा करने से दोस्तों मिठाई बहुत जल्दी और आसानी से बाहर आ जाएगी। तो अब हम थोड़ा सा वाइट पोर्शन इस तरह से लेंगे और इसे इस ढक्कन के हाफ पार्ट में इस तरह से लगा देंगे और इसे अच्छे से प्रेस कर दीजिए। और हाफ पार्ट में हम यहाँ पर लगाएंगे जो ऑरेंज कलर का हमने मिश्रण तैयार किया है उसका हम थोड़ा सा पोर्शन इस तरह से लेंगे और हाफ पार्ट में आप इस तरह से लगा दीजिए। और उसके बाद आपको इसे हाथों से अच्छे से प्रेस करना है ताकि मिठाई की शेप जो है वो बहुत अच्छे से आए, एकदम प्रॉपर शेप मिठाई की बनकर तैयार हो। और बस आपको इसे प्लेट में इस तरह से निकाल देना है और ये बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है। और यहाँ पर आपका coconut peda यानी कि nariyal peda बिल्कुल तैयार है। आप इसे नारियल की बर्फ़ी कहिए, पेड़ा कहिए, जो भी कहिए, मिठाई कहिए, यहाँ पर इस तरह से बनकर तैयार हो जाती है। और आपने देखा इसे बनाना कितना आसान था और ये देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं दोस्तों। तो चलिए मैं आपको एक और बनाकर दिखा देती हूँ ताकि आपको बनाने में आसानी हो। हमने ढक्कन को घी से ग्रीस कर लिया था और थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट से आप इसे डस्ट कर लीजिए और हाफ में आप वाइट पोर्शन लगा दीजिए इस तरह से और हाफ में आप लगा दीजिए यहाँ पर ऑरेंज कलर का जो हमने मिश्रण तैयार किया है। बस इसे ढक्कन में इस तरह से फिल करने के बाद हाथों से अच्छे से प्रेस कर दीजिए और इसे प्लेट में उल्टा करके इस तरह से निकाल लीजिए और यहाँ पर आपकी मिठाई बिल्कुल तैयार है। थोड़े से डेसिकेटेड कोकोनट से आप इसे इस तरह से कवर कर लीजिए और यहाँ पर मिठाई तैयार हो चुकी है। आप इसी तरह से सारी मिठाई को तैयार कर लीजिए। तो हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट भी करेंगे। तो पहले हम ये सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं और इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है दोस्तों। खाने में तो इतने ज़्यादा टेस्टी हैं, अगर आपने इन्हें एक बार बनाकर खा लिया तो मार्केट से कभी भी लेकर नहीं आएंगे। तो इस दिवाली आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिए। तो देखिए हमने सारे पेड़े यहाँ पर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए थोड़ा सा इन्हें डेकोरेट कर लेते हैं। तो किस तरह से डेकोरेट करना है वो देख लेते हैं। यहाँ पर मेरे पास थोड़ी सी टूटी फ्रूटी है, मैं इससे डेकोरेट कर रही हूँ। यहाँ पर मेरे पास ग्रीन और रेड कलर की टूटी फ्रूटी है। तो आप इस तरह से इसके ऊपर थोड़ी सी टूटी फ्रूटी इस तरह से लगा दीजिए और ये लगाने से बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं। और अगर आपके पास टूटी फ्रूटी नहीं है तो आप इसे ड्राई फ्रूट्स के साथ भी गार्निश कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा देखने में सुंदर लगते हैं, बिल्कुल भी कोई कह ही नहीं पाएगा कि आपने इन्हें घर में तैयार किया है। और खाने में तो ये टेस्टी होते ही हैं दोस्तों। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो बेल आइकन है उसे ऑल पे प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। Thanks for watching.